हेलो गाइस, चलिए देखते हैं Kya Iss Connection Ki Koi Future Hai, Kya Iss Connection Ki Koi Future Hai. मैं यहाँ पर दो पाइल सेट करने वाली हूँ, आपको इनमें से कोई एक पाइल को चूज़ करनी है। Kya Iss Connection Ki Koi Future Hai? Pile one, pile two, pile one, pile two, pile one, pile two. Okay, तो आप इंट्यूटिवली कोई एक पाइल को चूज़ कर लीजिए। ये है पाइल वन, ये है पाइल टू, और मैं आपको आपका क्वेश्चन का आंसर बताने वाली हूँ। ओके, वीडियो को पॉज करके आप चूज़ कर सकते हो। ओके, तो जिन लोगों ने भी चूज़ किया है पाइल वन, वाओ वाओ, इसके आगे और मैं क्या कहूँ। सबसे पहले देखिए six of wands, the Lovers card with the wheel of fortune. ये कनेक्शन आपके ही डिस्टाइंड है, आप दोनों एक दूसरे के Divine counterpart हो। यहाँ पर स्पिरिचुअल कनेक्शन है आप दोनों में, और इस कनेक्शन में आगे Marriage, फैमिली सब कुछ होने वाली है आप लोगों की। ओके, ये कनेक्शन डेफिनेटली इस कनेक्शन में फ्यूचर है, इस कनेक्शन की फ्यूचर है। डिवाइन खुद इस कनेक्शन को प्रोटेक्ट करे है और आगे इस कनेक्शन में आपको सक्सेस डेफिनेटली मिलेगी। ये डेस्टिनी से, अ, मतलब डिवाइन प्लानिंग से आप दोनों एक दूसरे से मिले हो, सब कुछ एक डिवाइन प्लानिंग पर ही हो रही है, जो कुछ भी हो रहा है आप दोनों के कनेक्शन में। और ये आपकी सोल कनेक्शन है, तो डेफिनेटली आप लोग प्रोसेस में हो सोल अवेकनिंग के। डेफिनेटली आगे इस कनेक्शन की फ्यूचर है। चलिए देख लेते हैं पाइल टू। ओके, तो गाइस इस कनेक्शन में तो कन्फ्यूजन दिख रही है, बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट दिख रही है, लेकिन हाँ इस कनेक्शन से लव ऑफर तो आपकी तरफ आने वाली है या प्रपोजल तो आपकी तरफ आएगी, लेकिन ये आप पर है कि आप इस कनेक्शन को फ्यूचर तक लेकर जाएंगे या नहीं, क्योंकि इस कनेक्शन में बहुत से कन्फ्यूजन, बहुत से कन्फ्लिक्ट है। ओके, और इस कनेक्शन की वजह से कहीं ना कहीं आप ग्रो तो करे हो, लेकिन आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा कि इस, ये जो कनेक्शन है ये आपके लिए है या नहीं, ये आपको फ्यूचर में, अ, फ्यूचर में इस कनेक्शन को आपको साथ में लेकर जानी है या नहीं, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा। ओके, तो पाइल टू जिन लोगों ने भी चूज़ किया है उनके लिए, अ, प्रपोजल तो आ रही है। ओके, आपके जो माइंड में जो भी पर्सन है उनसे प्रपोजल तो आएगी फ्यूचर में, लेकिन ये आपको खुद को डिसाइड करनी है कि आप इनके साथ आगे आएंगे या नहीं।